कक्षा बारह इतिहास, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। एक डोज हर रोज। विद्यार्थियों, बोर्ड की परीक्षा की तैयारी हम कर रहे हैं, तो आइए विद्यार्थियों मेरे साथ जुड़िए और आगे बढ़िए। अब की बार 90 पार। इस श्रृंखला का आज का पहला प्रश्न, पुरावस्तुओं के आधार पर बताइए कि हड़प्पावासी किन की पूजा करते थे। आंसर, मातृदेवी, आदिशिव, पशु पक्षियों की, वृक्षों की व लिंग की पूजा किया करते थे। क्वेश्चन नंबर टू, हड़प्पा की खुदाई का कार्य किसके नेतृत्व में किया गया और कब किया गया? आंसर, 1921 ईस्वी में हड़प्पा की खुदाई का कार्य दयाराम साहनी के नेतृत्व में किया गया। क्वेश्चन थ्री, मोहनजोदड़ो में उत्खनन का कार्य किसके नेतृत्व में और कब किया गया? आंसर, 1922 में श्री राखाल दास बनर्जी के नेतृत्व में किया गया। मगध महाजनपद के सबसे शक्तिशाली होने के क्या कारण थे? मगध क्षेत्र में अच्छी खेती की उपज थी, यहाँ लोहे की खदानें थी, जंगली क्षेत्र में हाथी उपलब्ध थे। क्वेश्चन नंबर फाइव, दक्षिण भारत में सरदार कौन होते थे? आंसर, सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति होता था जिसका पद वंशानुगत भी हो सकता था और नहीं भी। सरदार के दो कार्यों का उल्लेख कीजिए। विशेष अनुष्ठान का संचालन करना, युद्ध के समय सेना का नेतृत्व करना। ऋग्वेद के पुरुष सूक्त के अनुसार चार वर्णों की उत्पत्ति कैसे हुई? ब्राह्मण की उत्पत्ति परमात्मा के मुख से, क्षत्रिय की भुजाओं से, वैश्य की जंघा से व शूद्र की पैरों से हुई। भगवत गीता से आप क्या समझते हैं? आंसर, भगवत गीता महाभारत का सबसे महत्वपूर्ण उपदेशात्मक अंश है। इसमें कुरुक्षेत्र के युद्ध में श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश देते हैं। ब्राह्मणी व्यवस्था के अंतर्गत किन नए समुदायों का जाति में वर्गीकरण कर दिया गया? ब्राह्मणी व्यवस्था के अंतर्गत निषाद, शिकारी समुदाय तथा स्वर्णकार जैसे व्यावसायिक वर्ग का जातियों में वर्गीकरण कर दिया गया। इब्न बतूता ने भारत की किन बातों का विशेष रूप से वर्णन किया है? इब्न बतूता ने डाक व्यवस्था, पान तथा नारियल का विशेष रूप से अपने ग्रंथ रिहला में वर्णन किया है। यह तर्क किसने दिया कि भारत में उपनिवेशवाद से पहले अधिशेष का अधिग्रहण राज्य द्वारा होता था? आंसर, यह तर्क कार्ल मार्क्स ने दिया। बर्नियर ने सती प्रथा के बारे में क्या लिखा है? आंसर, कुछ महिलाएं प्रसन्नतापूर्वक मृत्यु को गले लगा लेती थी, अन्य को मरने के लिए बाध्य किया जाता था। देवी की आराधना पद्धति को किस नाम से जाना जाता है? देवी की आराधना पद्धति को तांत्रिक नाम से जाना जाता है। शंकर देव के उपदेश किस नाम से संबोधित किए जाते थे? शंकर देव के उपदेश भगवती धर्म के नाम से संबोधित किए जाते थे।
किस अरब सेनापति ने सिंध पर विजय प्राप्त की और कब? आंसर, मोहम्मद बिन कासिम ने 711 ईस्वी में सिंध पर विजय प्राप्त की। किस निर्णायक युद्ध से और कब विजयनगर राज्य का विनाश हुआ? पंद्रह ईस्वी के राक्षसी तंगड़ी तालीकोटा के युद्ध से विजयनगर का विनाश हुआ। विजय का शहर कौन सा शहर कहलाता है? आंसर, विजयनगर। बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर में स्थित है। दक्कन दंगा रिपोर्ट क्या थी? इसके अनुसार रेत विद्रोह का क्या कारण था? आंसर, दक्कन दंगा रिपोर्ट दक्कन के दंगों से संबंधित रिपोर्ट थी। रेत विद्रोह का कारण ऋणदाताओं और साहूकारों की शोषण नीति थी। पहाड़िया लोग कौन थे? वो अपने जीवन का निर्वाह कैसे करते थे? पहाड़िया लोग राजमहल की पहाड़ियों में रहते थे तथा जंगलों की उपज से अपना जीवन निर्वाह करते थे। अमेरिका में गृह युद्ध के समय ब्रिटेन को भारत से कपास का कितना निर्यात होता था? आंसर लगभग नब्बे प्रतिशत। सहायक संधि क्या थी और इसे किसने लागू किया था? सन सत्रह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेलेजली ने देशी शासकों पर कंपनी का नियंत्रण स्थापित करने हेतु सहायक संधि लागू की। इस संधि की शर्तें इस प्रकार थी। देशी शासक को अपने खर्च पर एक अंग्रेजी सेना अपने राज्य में रखनी होगी। बिना अंग्रेजों की अनुमति के वह देशी शासक किसी अन्य राज्य से न तो संधि करेगा और न ही युद्ध करेगा। बदले में अंग्रेज उस शासक की आंतरिक एवं बाहरी चुनौतियों से रक्षा करेंगे। शाहमल कौन था और उसने अठारह सत्तावन के विद्रोह में क्या भूमिका निभाई? शाहमल उत्तर प्रदेश के बड़ौत परगने के एक बड़े गांव में रहने वाले जाट परिवार में पैदा हुए थे। शाहमल ने चौरासी देश के मुखियाओं और काश्तकारों को संगठित किया तथा लोगों को विद्रोह करने हेतु प्रेरित किया। शाहमल ने सरकारी इमारतों पर हमला करके उन्हें नष्ट कर दिया। जुलाई अठारह सत्तावन में शाहमल वीरगति को प्राप्त हुए। लखनऊ रेजिडेंसी के घेरे में विद्रोहियों द्वारा लखनऊ का कौन सा कमिश्नर मारा गया? Answer, sir Henry Lawrence. दक्षिण भारत के ऐसे दो नगरों के नाम लिखिए जिनमें मुख्य केंद्र मंदिर होता था। आंसर, मदुरई और कांचीपुरम। चमड़े की चीज़ों तथा ऊनी और सूती वस्त्रों के निर्माण के लिए कौन सा औद्योगिक नगर प्रसिद्ध था? आंसर, कानपुर। जमशेदपुर किस के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? तो जमशेदपुर स्टील उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। कांग्रेस के किस नेता ने भारत छोड़ो आंदोलन में भूमिगत प्रतिरोध गतिविधियों में सक्रिय भाग लिया? आंसर, जयप्रकाश नारायण। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब व क्यों स्थगित किया? गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चौरी चौरा की हिंसात्मक घटना के कारण 12 फरवरी 1922 को स्थगित किया। भारत में गांधी जी की पहली महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपस्थिति कब हुई? फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में गांधी जी की पहली सार्वजनिक उपस्थिति हुई। विद्यार्थियों, आज हमने महत्वपूर्ण तीस प्रश्नों का अध्ययन किया है। सभी प्रश्न आपकी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। निरंतर अध्ययन करते रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। शीघ्र ही नए प्रश्नों के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद।